नमस्कार, न्यूज़ प्लस देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ में अविरल। रुख करते हैं अब तक की बड़ी खबरों की ओर। देश के कई राज्यों में कोरोना के बढ़ते मामलों के बीच Uttar Pradesh की योगी आदित्यनाथ सरकार ने नई गाइडलाइंस जारी की है, जिसके बाद से रेलवे स्टेशन पर यात्रियों को पूरी कोरोना गाइडलाइन का पालन करना पड़ रहा है। इसके तहत यात्रियों को अपना बैग सैनिटाइज कराने के साथ साथ मास्क भी पहनना अनिवार्य होगा। वहीं संदिग्ध यात्रियों की एंटीजन टेस्टिंग की व्यवस्था भी स्टेशनों पर की गई है। कोरोना महामारी के दोबारा बढ़ते संक्रमण को लेकर के कानपुर का रेल प्रशासन सतर्क हो गया है। आने जाने वाले यात्रियों की सघन जांच शुरू कर दी गई है। आपको बता दें कि Uttar Pradesh सरकार के मुख्य सचिव आर के तिवारी ने नई गाइडलाइन भी जारी की है, जिसमें उन्होंने नई गाइडलाइन में बताया है कि बाहर से आने वाले यात्रियों के एंटीजन टेस्ट भी रेलवे स्टेशन पर होंगे। लक्षण दिखने पर यात्रियों की R T P C R जाँच होगी। इस संबंध में कानपुर सेंट्रल स्टेशन के डायरेक्टर हिमांशु शेखर ने कोरोना जांच के मद्देनजर रखे जाने वाली सतर्कता के बारे में न्यूज़ प्लस से खास बात की। न्यूज़ प्लस के लिए कानपुर से अविरल गुप्ता की रिपोर्ट।
कि हमारी तैयारियां तभी से हैं जब से अनलॉक की प्रक्रिया शुरू हुई है और ट्रेन्स वापस लॉकडाउन के बाद से चलना शुरू हुई हैं। इस संबंध में अभी जो गाइडलाइंस प्राप्त हुई हैं वो जिला प्रशासन के लिए हैं, राज्य सरकार की तरफ से जो गाइडलाइंस हैं, और उसमें दो तीन चीज़ें मुख्य हैं। पहला तो जो कोविड अफेक्टेड एरियाज से ट्रेन्स आ रही हैं उनके यात्रियों की सघन जांच होनी है। ये जो हमारा अभी तक का जो एस ओ पी था उस हिसाब से राज्य राज्य सरकार को करनी है, स्वास्थ्य विभाग को। हमने जगह और बाकी संसाधन मुहैया करा दिए हैं और वो जांच की अभी कुछ स्पेसिफिक ट्रेन्स के लिए था, जैसा जिला प्रशासन चाहेगा उसे उसी हिसाब से जगह और मैन जो भी आवश्यक कार्रवाई होगी, जो भी आवश्यकता होगी हम प्रोवाइड कराएंगे। ये जांच में पूरे जिला प्रशासन का पूरा सहयोग करेंगे। रही बात टिकट की, तो रिजर्वेशन टिकट की उससे इन्फॉर्मेशन करके ट्रेसिंग की, तो ये प्रक्रिया इसके पहले ही लागू हो चुकी थी और पिछले साल जून में ही जब ट्रेन चलना शुरू हुई थी तो सारे यात्रियों की इन्फॉर्मेशन हम लोग I R C T C के माध्यम से जिला प्रशासन को उपलब्ध करवा रहे हैं और जिला प्रशासन उस हिसाब से दोबारा मांगेगा तो दोबारा फिर से वैसे ही लिस्ट देना शुरू करवा देंगे और उस हिसाब से जिला प्रशासन ट्रेसिंग कर सकेगा लोगों की कि जो लोग आए हैं वो उनकी हालत कैसी है, स्वास्थ्य कैसा है, क्या कर रहे हैं, तो तमाम जो भी जानकारियां हैं वो सारी दी जाएंगी। बाकी स्टेशन पे एंट्री के जो रूल हैं वो स्ट्रिक्टली फॉलो किए जा रहे हैं। ट्रेन आने से दो घंटे पहले से के उसके पहले यात्रियों की एंट्री नहीं दे रहे हैं और दो घंटे पहले हम सबसे निवेदन करते हैं कि ट्रेन डिपार्चर के दो घंटे पहले स्टेशन पर आएँ। स्टेशन आने के पहले मास्क हंड्रेड परसेंट आवश्यक है, ज़रूरी है पहनना, ताकि हम अपने बचें, दूसरों को भी बचाएं। और सैनिटाइज़र वगैरह स्टेशन पर उपलब्ध है, मास्क भी स्टेशन पर उपलब्ध है। स्टेशन पर सोशल डिस्टेंसिंग बनाने के लिए बार बार अनाउंसमेंट के माध्यम से, उद्घोषणा के माध्यम से हम लोग लोगों से अपील करते हैं और रिक्वेस्ट करते हैं। तो ये तीन तीन चीज़ें हम फॉलो कर रहे हैं, पूरा प्रयास कर रहे हैं। इसमें जन सहयोग की भी अपेक्षा है, क्योंकि बिना जन सहयोग के इस प्रोटोकॉल को पालन कराने में हम सफल नहीं हो पाएंगे।
लखनऊ के चारबाग स्टेशन पर लगातार बढ़ते बंदर के आतंक से यात्रियों को बचाने के लिए रेलवे प्रशासन ने अनोखा तरीका खोज निकाला है। यहां बंदरों को भगाने के लिए कलंदर तैनात किए गए हैं, जो अपनी आवाज से अब बंदरों को भगाएंगे। देखिए हमारी ये खास रिपोर्ट।
गोंडा जंक्शन के रास्ते से आने वाली कानपुर सेंट्रल झांसी के रास्ते।
रेलवे स्टेशनों पर अमूमन छुट्टा जानवरों, कुत्ते, गाय, चूहे और बंदरों के आतंक से लोग परेशान रहते हैं। इनमें बंदरों का आतंक सबसे ज्यादा रहता है। वो आए दिन किसी को काट लेते हैं तो लोगों का सामान लेकर भाग भी जाते हैं या उनको नुकसान पहुंचाते हैं। तो इसी से बचने के लिए लखनऊ के चारबाग रेलवे स्टेशन ने अब अनोखा तरीका खोज निकाला है। रेलवे प्रशासन ने स्टेशन पर कलंदर तैनात कर दिया है। ये कलंदर अब बंदर भगाएंगे। अब आप सोच में पड़ गए होंगे कि आखिर ये कलंदर कौन सी बला है जो बंदरों का मुकाबला करेगी। तो हम आपको बताते हैं कि कलंदर वो शख्स है जो लंगूरों की आवाज़ निकालकर बंदरों को डराते हैं और रेलवे स्टेशन पर घूम घूम कर बंदरों को भगा रहे हैं। कलंदर की मेहनत से लोगों के लिए अब बंदरों का कहर चारबाग रेलवे स्टेशन पर खत्म हो रहा है। लखनऊ रेलवे प्रशासन ने किस्मत नाम के कलंदर को रखा है। किस्मत को छह महीने के ट्रायल बेस पर रखा गया है। अगर ये प्रयोग सफल रहता है तो आगे भी इनको काम पर रखा जाएगा। किस्मत पहले लंगूर लेकर बंदरों को भगाते थे, लेकिन जानवरों के हित के लिए लड़ने वाली संस्था पेटा के विरोध में लंगूरों को रखना बंद कर दिया, जिसके बाद इन लोगों ने लंगूर की आवाज़ निकालने का अनोखा तरीका खोज निकाला है। फिर किस्मत की किस्मत पलटी और रेलवे ने बंदर भगाने का ऑफर दे दिया। फिलहाल चारबाग रेलवे स्टेशन पर किस्मत की किस्मत अब बुलंद है और बंदर किस्मत की आवाज़ सुनकर स्टेशन छोड़कर फरार हो गए हैं।
चारबाग रेलवे परिसर में बंदरों के कहर से पार पाने के लिए अब चारबाग प्रशासन पूरी तरीके से सख्त हो गया है और इसलिए अब चारबाग परिसर में कलंदर की नियुक्ति की गई है। आपको बता दें कि इस कलंदर का नाम किस्मत है, जो लंगूरों की आवाज़ निकालकर बंदरों को भगाएगा और जो यात्री चारबाग परिसर में आते हैं उनकी सुरक्षा करेगा। साथ ही साथ आपको बता दें कि जिस तरीके से बंदरों का कहर बरपाया था और जो यात्री आवागमन करने आते थे उनको बंदर परेशान करते थे, इसको लेकर चारबाग रेलवे परिसर ने ये कदम उठाया है। और अब देखने वाली बात ये होगी कि आखिर आने वाले दिनों में किस तरीके से ये जो प्रयोग किया गया है इससे यात्रियों को सुगम सुविधा का एहसास होगा और किस तरीके से बंदरों की कमी होगी। राजधानी लखनऊ से न्यूज़ प्लस के लिए अभिषेक पांडे।
फिलहाल अभी के लिए इतना ही। देखते रहिए न्यूज़ प्लस। नमस्कार।